हेलो स्टूडेंट, मैं मोहित तोमर आपका PCM सब्जेक्ट learning channel में स्वागत करता हूं। आज का जो हमारा Topic है वह है अवतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब का बनना। तो दोस्तों आज मैं आपको अवतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब का बनना बताऊंगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप रोजाना क्लास टेंथ NCERT की इसी प्रकार की वीडियो पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए तथा उसके आगे की बेल आइकन की भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो दोस्तों आपको क्या करना है, पहले आपको पहले अवतल दर्पण का चित्र बनाना होगा। दोस्तों मैंने अवतल दर्पण का चित्र बना लिया। अब आप इस चित्र को ध्यान से समझ लीजिए, क्योंकि जब तक आप इस चित्र को ध्यान से नहीं समझेंगे आप इसकी परिभाषा नहीं लिख सकते। दोस्तों एम वन और एम टू जो है हमारा अवतल दर्पण है। क्या है? अवतल दर्पण है। इसी अवतल दर्पण से कुछ दूरी पर हमने वस्तु ए और बी रखी है। कौन सी वस्तु रखी है? वस्तु ए और बी रखी है। दोस्तों वस्तु और ए और बी से दो आपतित किरण निकलती हैं। कितनी आपतित किरण निकलती हैं? दो आपतित किरणें निकलती हैं। पहली आपतित किरण बी और डी निकलती है। पहली आपतित किरण कौन सी निकलती है? बी और डी निकलती है, जो अवतल दर्पण से परावर्तित होकर फोकस एफ से जाती है। किससे जाती है? फोकस एफ से जाती है। और दूसरी आपतित किरण निकलती है बी और एम। क्या निकलती है? बी और एम, जो वक्रता केंद्र सी से जाकर अवतल दर्पण से परावर्तित होकर वापस उसी मार्ग में लौट आती है। ये दोनों जो आपतित किरणें होती हैं ये ए डैश बी डैश पर काटती हैं। किस पर काटती हैं? ए डैश बी डैश पर काटती हैं। जब ये दोनों किरणें ए डैश बी डैश पर काटती हैं तब ये वास्तविक छोटा और उल्टा प्रतिबिंब बनाती हैं। कौन सा प्रतिबिंब बनाती हैं? वास्तविक छोटा उल्टा प्रतिबिंब बनाती हैं। दोस्तों आप इसकी परिभाषा कैसे लिखेंगे? तो दोस्तों जैसे जैसे मैंने आपको ये चित्र समझाया है और मैं वैसे ही वैसे आपको परिभाषा लिख के दिखाऊंगा। दोस्तों आपको परिभाषा कैसे लिखनी है अब आप समझ लीजिए। आपको पहला स्टेप डालना होगा। पहले स्टेप में आपको क्या लिखना होगा? पहले स्टेप में आपको लिखना होगा अवतल दर्पण के मुख्य अक्ष से समांतर चलने वाली आपतित किरण बी और डी। मैंने आपको बताया वस्तु ए और बी से दो आपतित किरणें निकलनी है, पहली बी और डी, दूसरी बी और एम। तो आपतित किरण बी और डी दर्पण से परावर्तित होकर मुख्य फोकस एफ से जाती हैं। दोस्तों मैंने आपको बताया था कि बी और डी जो आपतित किरण है वो फोकस एफ से जाती हैं। कौन से फोकस से जाती है? फोकस एफ से जाती हैं। तो पहले स्टेप में आपको ये लिखना, फिर आपको दूसरे दूसरे स्टेप में आपको लिखना होगा दूसरी आपतित किरण बी और एम। दोस्तों मैंने आपको दूसरी आपतित किरण बताई थी बी और एम, वक्र केंद्र सी से होकर जाने के कारण दर्पण से परावर्तित होकर उसी मार्ग में लौट जाती है। तो दोस्तों मैंने बताया था कि जो दूसरी आपतित किरण निकलती है बी और एम, ये वक्रता केंद्र सी से होकर जाती है और ये अवतल दर्पण से परावर्तित होकर वापस उसी मार्ग में लौट आती है जिस मार्ग से वो आती है। तो दोस्तों आपको दूसरे स्टेप में ये लिखना है। अब आता है तीसरा स्टेप। तीसरे स्टेप में आपको लिखना है दोनों परावर्तित किरणें ए डैश बी डैश पर काटती हैं, इसलिए वस्तु ए डैश बी डैश पर वास्तविक उल्टा छोटा प्रतिबिंब बनता है। मैंने दोस्तों आपको बताया था कि जब ये ए डैश बी डैश पर प्रतिबिंब काटती हैं तो ये वास्तविक उल्टा छोटा प्रतिबिंब बना देती हैं। तो दोस्तों ये थी अवतल दर्पण के प्रतिबिंब की बनने की परिभाषा। दोस्तों यदि आपसे प्रश्न में पूछा जाए कि अवतल दर्पण का प्रतिबिंब बनाइए, तो दोस्तों आपको सेम यही प्रतिबिंब बनाना है और तथा इसकी परिभाषा सेम यही लिखनी है। अब दोस्तों इसके बाद आता है कि अवतल दर्पण का सूत्र। क्या आता है? अवतल दर्पण का सूत्र। आपको चौथे स्टेप में लिखना होगा अवतल दर्पण का सूत्र। क्या लिखना होगा? अवतल दर्पण का सूत्र। दोस्तों अवतल दर्पण का जो सूत्र होता है वो होता है वन अपॉन एफ बराबर वन अपॉन वी प्लस के वन अपॉन यू. दोस्तों हम एफ को फोकस दूरी कहते हैं। क्या कहते हैं? एफ को हम फोकस दूरी कहते हैं, वी को हम प्रतिबिंब की दूरी कहते हैं और यू को हम वस्तु की दूरी कहते हैं। तो आपको ये ये बातें ध्यान रहनी आवश्यक है। दोस्तों यदि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब करें तथा कोई परेशानी हो तो मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें।